तो आखिरकार उपाय बताया क्या कि तुम्हें नौ सौ स्वरों का पेट भरना है। या यूँ कह दो कि किसी सुअर पालने वाले से तुम्हें उसकी नौ सौ स्वरों का न्योता लेना है और ये बस तुम्हें एक दिन के लिए ही करना है। लेकिन याद रखना कि अगर इनमें से किसी भी सुअर का पेट नहीं भरा तो तुम्हें राजयोग नहीं मिलेगा। तो नमस्कार, मैं नीति एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल StorywithNeety में और आशा करती हूँ कि आप सब जहाँ होंगे स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज की कहानी जो मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ उसका नाम है नौ सौ स्वरों का न्योता। तो आइए सुनते हैं इस कहानी को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। तो भाई एक बार एक आलसी और निठल्ला व्यक्ति था, नाम था राजा। अब उसको अपने इसी नाम का इतना अभिमान था कि वो अपने हाथ पैर तक नहीं हिलाता, घर पड़े पड़े बस रोटियाँ तोड़ा करता। उसके माता पिता उसको समझा समझा कर थक गए थे पर उसके कानों में जूं तक नहीं रेंगती। और उसकी इस हालत का जिम्मेदार अब माता पिता खुद को मानने लगे थे। उन्हें लगता था कि उनकी सबसे बड़ी गलती ये थी कि उन्होंने अपने बेटे को वो भविष्यवाणी बता दी जो उन्हें उसको नहीं बतानी चाहिए थी। दरअसल राजा के बचपन में नामकरण के समय एक पंडित ने उसके बारे में ये घोषणा की थी, या यूँ कह लें भविष्यवाणी की थी कि ये बच्चा बड़ा होकर राजयोग भोगेगा, इसके बाद इसके पास धन संपदा की कोई कमी नहीं होगी, ये अपने नाम की तरह ही सारी जिंदगी राजा की जिंदगी जिएगा। और बस जब से राजा को ये बात पता लग, लगी थी तब से लेकर आज तक राजा इसी भविष्यवाणी के चलते अपने शरीर को कष्ट नहीं देता था। खैर, इन सब बातों से उसके माता-पिता बहुत परेशान थे। उन्होंने सोचा कि आखिर अगर ये ऐसे ही रहेगा तो इसकी शादी कैसे होगी, हमारा वंश कैसे बढ़ेगा, क्योंकि अगर ये निठल्ला पड़ा रहा तो कोई भी अपनी लड़की इससे क्यों देगा। राजा के लिए कई रिश्ते आते, पर सबको जब ये पता चलता कि ये लड़का बिल्कुल निठल्ला है, कोई कामकाज करके ही नहीं राजी है, तो सभी ये कहकर चले जाते कि इस निठल्ले को हम अपनी लड़की क्यों ब्याहेंगे भाई। और राजा के माता-पिता ये देख देख कर अंदर ही अंदर मरे जा रहे थे। इसी बीच राजा के पिता को एक आशा की किरण नजर आई। उन्हें एक महात्मा के बारे में पता चला। पूरे इलाके में इन महात्मा का बड़ा प्रताप था और इसी वजह से राजा के पिता भी अपनी फरियाद लेकर उनके पास पहुंचे। महात्मा ने उनकी सब बातें ध्यान से सुनी, फिर कहा कि क्या मैं जो उपाय आपसे बताऊंगा आप कर पाओगे?
राजा के पिता ने बेटे के लिए सब कुछ कर गुजर जाने की ठान ली थी और इसलिए उन्होंने महात्मा से हामी भर दी। उन्होंने कहा, महात्मा, आप जो भी उपाय बताएँगे हम करने को तैयार हैं, बस आप में हमारे बेटे को सही रास्ते पर ले आइए। तब महात्मा ने कहा कि ठीक है, तुम घर जाओ और अपने बेटे को ये कहना कि बेटा, वो पंडित जिसने तुम्हारे लिए भविष्यवाणी की थी, वो तो मर गया, पर उसने एक और बात कही थी। उसने तुम्हारे राजयोग के लिए अठारह साल बाद एक उपाय बताया था। मुझे लगता है कि मैं भूला बैठा था, इसीलिए तुम्हें राजयोग नहीं मिल पा रहा। और इतना कहने पर तुम उसे मुझसे मिलवाने लाना। ये मत उपाय मत बताना, पहले उसे मुझसे मिलवाने लाना। क्योंकि वो पंडित जिसने भविष्यवाणी की थी वो तो है नहीं तो मुझे ही उस पंडित के रूप में उससे परिचित करवाना। राजा के पिता ने कहा, ठीक है महात्मा जी, आप जैसा कह रहे हैं ठीक वैसा ही होगा। और बस अगले दिन राजा के पिता ने जब राजा को ये बात बताई तो राजा ने एक क्षण का भी आलस नहीं किया। वो और उसके पिता पंडित जी से मिलने के लिए तैयार हो गए और फिर दोनों पिता पुत्र पहुँच गए उस महात्मा के पास। राजा ने महात्मा से प्रणाम भी नहीं किया, बस जाते ही सीधा पूछा कि आप वही पंडित हैं जिसने मेरे लिए अट्ठारह साल बाद कोई उपाय बताया था, जिसने मेरे लिए भविष्यवाणी की थी? तो पंडित जी ने, महात्मा जी ने कहा हाँ बेटा, मैं वही पंडित हूँ। तो राजा ने कहा कि फिर ठीक है, जल्दी से बताइए कि आखिर वो कौन सा उपाय है जिसे करने के बाद मुझे राजयोग मिल जाएगा। बताइए और ये झंझट ही खत्म हो, रोज रोज मेरे माता पिता मेरे लिए परेशान रहते हैं। महात्मा ने उपाय बताने से पहले ये शर्त रखी कि अगर तुम इसे एक बार में नहीं करोगे तो फिर तुम्हें राजयोग कभी नहीं मिलेगा। सोच समझ कर ये उपाय जो है हाथ में लेना, और ये उपाय करना जरूरी है, क्योंकि अगर ये अट्ठारह साल बाद उपाय भी नहीं करोगे, क्योंकि अब तुम इक्कीस के हो गए हो, तो तुम्हें राजयोग तो वैसे भी नहीं मिलेगा। तो पहले अपने मन को मजबूत बना लो कि तुम ये उपाय जो है वो एक दिन में कर पाओगे कि नहीं। अगर कर पाओगे तो ठीक है, मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन बिगड़ेगा तो तुम्हारा ही। तो अगर ये शर्त तुम्हें मंजूर है, इसे सुन लो, तभी इसका फैसला लेना, क्योंकि उपाय करोगे अगर सफल हो जाएगा तब तो तुम्हारे वारे न्यारे हैं, उपाय नहीं करोगे तो वैसे भी तुम्हें राजयोग नहीं मिलेगा। तो अकल के अंधे राजा ने हाँ कह दी। उसने कहा, ठीक है, आप मुझे उपाय बताइए, मैं अपनी आगे की ज़िंदगी खुशहाल करने के लिए कोई भी उपाय करने को तैयार हूँ।
तो इस प्रकार आखिरकार उपाय बताया गया। महात्मा जी ने कहा कि तुम्हें नौ सौ स्वरों का पेट भरना है, या यूँ कह दो कि किसी सुअर पालने वाले से तुम्हें उनकी नौ सौ स्वरों का न्योता लेना है और ये बस तुम्हें एक दिन में ही करना है, सिर्फ़ एक दिन करना है। एक दिन के लिए तुम्हें उनका मालिक बनना है, तुम्हें उनका पूरा ध्यान रखना है, उनको कोई भी, लेकिन याद रखना अगर इनमें से किसी भी सुअर का पेट ना भरा उस दिन तो तुम्हें राजयोग नहीं मिलेगा। और इस पर राजा ने कहा कि महात्मा, सुअर ही क्यों, कोई और जानवर बता दो। तो महात्मा ने कहा कि नहीं, ये सुअरों का ही मामला है और ये ऐसा ही लिखा हुआ था कि तुम्हें ये उपाय करना ही पड़ेगा। कोई और जानवर होता तो मैं बता देता, मेरा क्या जाता है, लेकिन अब जैसा लिखा है कि जैसे तुम्हारे उसमें राशिफल में लिखा है कि तुम्हें राजयोग मिलेगा, वैसे ही इसमें ये उपाय भी लिखा है और अगर ये उपाय सही तरह से सही नियम से नहीं किया गया तो तुम्हारा जो है राजयोग खत्म हो जाएगा। खैर, राजा ने जो है महात्मा की बात स्वीकार कर ली और उसने उनकी बात मानकर ये उपाय करने की ठान ली। और राजा फिर एक आखिरकार राजा एक सुअर पालने वाले से मिला। उसने उनसे निवेदन किया कि कृपया कर इन सुअरों को एक दिन के लिए मुझे दे दो। पर सुअर का मालिक मान नहीं रहा था। फिर आखिरकार वह कुछ नगद लेकर माना और इस तरह एक दिन के लिए राजा उन सुअरों का मालिक बन बैठा। सुबह होते ही सुअर का मालिक राजा के घर सब सुअरों को छोड़ गया। अब बेचारा राजा सुबह से ही काम में लग गया। कभी उनके लिए खाना लाता, कभी उनके लिए पानी लाता। जैसे ही थोड़ा बैठता सुअर फिर चिल्लाने लगती। किसी को पूरा लगता, कोई आपस में सारा खा जाती, किसी को बचता ही ना, और ऐसा करते करते शाम हो गई। पर सुअरों ने चिल्लाना नहीं बंद किया, किसी का भी पेट नहीं भरा। हालाँकि राजा सारा दिन सबको बराबर खाना खिलाता रहा, पानी पिलाता रहा। शाम हो गई और राजा अब थक चुका था। वो एक कोने में बैठ गया और सोचने लगा कि ये पंडित ने सुअरों का न्योता ही लेने को क्यों कहा। ये बैठी बस चिल्लाती हैं और खाती हैं, और ना ये बाकी जानवरों की तरह ही हैं कि साफ सुथरी हों कि इनको देखकर इन पे प्यार आए। उफ, इनमें से कितनी बदबू आती है। मैं तो खिलाते खिलाते थक गया, पर इनकी भूख खत्म नहीं होती। सुअरों की तरफ देखते देखते राजा को अपने बारे में भी याद आया कि हाँ, मैं भी तो बिल्कुल इनके जैसा ही था या हूँ। आज के दिन को छोड़कर बाकी मैं भी तो ऐसे करता हूँ, सिर्फ पड़े पड़े खाता हूँ।
कई बार तो कई कई दिन तक नहाता भी नहीं हूँ आलस के चक्कर में। मेरे पास भी से, मेरे पास से भी तो बदबू आने लगती है। ऐसे ही मेरे माता पिता को भी मुझ पर प्यार नहीं आता होगा। खैर, ये सब सोचते सोचते उसे नींद आ गई। आँख खुली तो सवेरा हो गया था। स्वरों का मालिक अपने स्वरों को लेने के लिए आ चुका था। स्वरों को देने से पहले राजा ने मालिक से पूछा कि तुम इन्हें रखते कैसे हो? ये तो बहुत बेकार है। ये तो कोई काम भी नहीं आती, इनसे तो कोई काम भी नहीं निकलता। इससे अच्छा तुम गाय, बकरी, भैंस पालो, तुम्हें कुछ फ़ायदा होगा। इस पर मालिक हंसने लगा। उसने कहा कि देखिए साहब, इसलिए तो इन्हें सुअर कहते हैं। ये ये किसी के काम नहीं आती, बस खाती हैं और इन्हें हम इंसान भी मुफ़्त में नहीं पालते हैं। अगर आप सोचें कि हम इन्हें मुफ़्त में पालते हैं तो नहीं, हमारी भी कुछ ज़रूरतें हैं। ये जीते जी तो हमें कोई फ़ायदा नहीं देती, लेकिन हाँ जीते जी ना सही, ये मरने के बाद मुझे लाखों का फ़ायदा देती हैं। हम्म, और इंसान इसीलिए इनको पालता है। और इसी तरह बाकी सब भी है, जैसे माता पिता हैं तो माता पिता भी अपने बच्चों को इसलिए बड़ा करते हैं ताकि वो भी आगे चलकर उनकी उम्मीदों को जो सपने उन, उन्होंने देखे हैं, उन्होंने नहीं पूरे किए हैं, वो उन, अपने बच्चों के आँखों में देखते हैं। लेकिन अगर बच्चे भी ऐसे हो जाएँ तो माता पिता की तो ज़िंदगी बेकार है, क्योंकि कोई भी माता पिता हम तो सोरों को मार कर उनसे कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन माता पिता जो है अपने बच्चों को कभी मरता नहीं देख सकते, इसलिए उनको तो कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। खैर, राजा ने मन ही मन सोचा कि खैर मेरा जो उपाय तो उपाय था वो तो विफल हो गया, क्योंकि सोरों का पेट तो मैं नहीं भर पाया, ये तो मुझे पक्का पता है, इसलिए मैं महात्मा के पास नहीं जाऊँगा, कोई जाने का फ़ायदा ही नहीं है। अब राजयोग तो मुझे मिलने से रहा, क्यों ना मैं अपने काम पर ध्यान दूँ। और इस प्रकार उसने एक कर्मचारी की नौकरी ढूंढी और काम में लग गया। कुछ दिन बाद उसके अधिकारी उसकी मेहनत से प्रभावित हुए और उन्होंने राजा को उच्च पद पर स्थापित कर दिया या उच्च पद दे दिया। और इस तरह राजा अच्छे कमाने और अच्छा कमाने और खाने लग गया। इसी बीच उसकी शादी एक उच्च घराने की सुशील कन्या से हो गई। साल बाद राजा को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। पुत्र के नामकरण के लिए महात्मा बुलाए गए। महात्मा को देखकर राजा तुरंत उनके पैरों पर गिर पड़ा। उसने तुरंत उन महात्मा को पहचान लिया कि अरे, ये तो वही महात्मा है जिन्होंने मुझे उपाय बताया था और जिन्होंने मेरे लिए भविष्यवाणी की थी। खैर, उपाय तो मैं नहीं कर पाया और इसी शर्म की वजह से मैं इन्हें नहीं मिल पाया, लेकिन मुझे इनका शुक्रिया तो करना चाहिए कि शायद उसी उपाय के विफल हो जाने के बाद मैंने इतनी मेहनत की और आज मैं इस मुकाम पर हूँ।
तो इसलिए उसने महात्मा के पैरों पर गिरकर उनसे माफ़ी मांगी, उनसे दोबारा ना मिल पाने की माफ़ी मांगी। पर अब भी उसका वही प्रश्न था कि आखिर आपने मुझे स्वरों का ही न्योता देने को क्यों कहा? इस पर महात्मा ने कहा कि बेटा, अगर मैं तुम्हें किसी और की सेवा को कहता तो तुम्हें कष्ट न उठाना पड़ता, क्योंकि बाकी जानवरों का पेट जल्दी भरता है और उनको नियमित रूप से ही खाना दिया जाता है। पर इनको जिनका न्योता तुमने लिया था, इनको खिलाने का कोई नियम नहीं, इसलिए तुम्हारा विफल होना मुझे पता था। और इसी वजह से तुम्हारा कुछ जो है भ्रम था वो खत्म हो गया कि अब तुम्हें राजयोग नहीं मिलेगा। और फिर तुमने खूब मेहनत की और जिस कारण आज तुम सच में राजयोग हो, राजयोगी हो। राजयोग भी बिना जो है मेहनत के नहीं ठहर पाता। अगर इंसान मेहनत नहीं करता तो राजयोग भी छिन जाता है। खैर, थोड़ी देर में नामकरण की पूजा शुरू हुई और नियमानुसार अंत में राशि गणना के अनुसार बेटे का नाम कुबेर बताया गया। राजा की पत्नी ने महात्मा से पूछा कि हे महात्मा, इसका अर्थ क्या है? इस नाम का अर्थ क्या है? तो इस पर महात्मा ने कहा कि बेटा, कुबेर धन के देवता हैं और इस नाम के बालकों के पास भविष्य में कभी धन की कमी नहीं होती। महात्मा जी का ये कहना था कि सभी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। कुबेर के दादा दादी ने कहा, बेटा राजा, कभी भी अपने बेटे को उसके नाम का मतलब मत बताना। समाप्त। कहानी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर कहानी आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे फॉलो कीजिए स्पॉटिफाई पे, गूगल पे, अमेजॉन पे, और बने रहिए मेरे साथ StorywithNeety में, ताकि मैं ऐसे ही आप सबके लिए अच्छी अच्छी कहानियाँ लेकर आती रहूँ। तो तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।